Good morning children, Sairam. Hope you all are fine. So children, today we will study Hindi. आज हम हिंदी पढ़ेंगे और हिंदी में हम पढ़ेंगे ओ और औ की मात्रा वाले शब्द। हिंदी में हम पढ़ेंगे ओ और औ की मात्रा वाले शब्द। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे ओ की मात्रा वाले शब्द। तो बच्चों, सबसे पहले है त। त त में ओ की मात्रा तो। त त में ओ की मात्रा तो। प, ये बन गया तोप। तो, प, तोप। अब ऐसे ही हमारा अगला शब्द है त। त में ओ की मात्रा तो। त त में ओ की मात्रा तो। त त में आ की मात्रा ता। तो ये हमारा बन गया तोता। तो ता, तोता। अब ऐसे ही हमारा अगला शब्द है च। च में ओ की मात्रा चो। च च में ओ की मात्रा चो। र, चोर। चो, र, चोर। अब इसके बाद आता है ट। ट में ओ की मात्रा टो। ट ट में ओ की मात्रा टो। प प में बड़ी ई की मात्रा पी। प प में बड़ी ई की मात्रा पी। तो ये बन गया हमारा टोपी। टो, पी, टोपी। तो बच्चों, ये थे हमारे ओ की मात्रा वाले शब्द। अब हम इसके बाद पढ़ेंगे औ की मात्रा वाले शब्द। ये क्या है? औ। क्या कौन कौन से शब्द होते हैं हमारे? ये है औ और ये है औ की मात्रा। तो अब हम पढ़ेंगे औ की मात्रा। पहले हमने पढ़ा था ओ की मात्रा, अब हम पढ़ेंगे औ की मात्रा। तो औ की मात्रा में हमारा आता है, अब ये है क क में औ की मात्रा क क क में औ की मात्रा क, व व में आ की मात्रा वा। तो ये बन गया कौवा। ये क्या बन गया? कौवा। क वा कौवा। अब अगला शब्द है न। न में औ की मात्रा नौ। न न में औ की मात्रा नौ। क क में आ की मात्रा का। क क में आ की मात्रा का। तो ये बन गया हमारा नौका। नौ का नौका। अब ऐसे ही हमारा अगला शब्द है द। द में औ की मात्रा द। द द में औ की मात्रा द। ड़। तो ये हमारा बन गया दौड़। द ड़ दौड़। अब इसके बाद आता है ल। ल में औ की मात्रा ल। ल ल में औ की मात्रा ल। क क में बड़ी ई की मात्रा की। क क में बड़ी ई की मात्रा की। तो ये हमारा बन गया लौकी। लौ की लौकी। तो बच्चों, ये थे हमारे अ की मात्रा के शब्द। पहले हमने पढ़ा औ की मात्रा वाले शब्द और उसके बाद हमने पढ़ा औ की मात्रा वाले शब्द।
तो बच्चों, आपको भी ये शब्द अपने घर में पढ़ने हैं, okay? Thank you all. Sai Ram.